Anuj का चैप्टर हुआ क्लोज। Gaurav Khanna ने anupama को कहा अलविदा। anupama में लीप आने के बाद कई पुराने कलाकार इस शो से अलग हो गए। फैंस को इंतजार था कि कब अनुज यानी कि Gaurav Khanna का ट्रैक शो में दिखाया जाएगा, लेकिन अब Gaurav के फैंस के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है और वो ये कि उन्होंने anupama serial को अलविदा कह दिया है। ई टाइम से बातचीत के दौरान Gaurav ने कहा, लोग मुझसे लगातार anupama में मेरी वापसी को लेकर पूछते रहते हैं। Rajan Sir ने मेरे किरदार की ग्रैंड री एंट्री की संभावना पर चर्चा की थी। हालांकि इसके सच होने के लिए हमने दो महीने का इंतजार किया। कहानी को आगे बढ़ना था और इंतजार करने का कोई सेंस नहीं बनता। Rajan सर का भी मानना है कि मेरा कुछ बड़ा करने का वक्त आ गया है। अभी के लिए अनुज का चैप्टर बंद हो गया है। अगर कहानी की मांग होगी और मेरा शेड्यूल होगा तो मैं वापस आकर खुश होऊंगा। अनुज का किरदार तीन महीने के लिए आया था और वो एक कैमियो था, हालांकि तीन साल तक चला। इस तरह का प्यार पाना रेयर है और मैं अपने फैंस को इसके लिए thank you कहना चाहता हूँ। शो छोड़ने पर एक्टर ने कहा, आगे बढ़ना आसान नहीं होता, लेकिन लाइफ पन्ने पलटने का और नए चैप्टर को अपनाने का नाम है। अडॉप्ट करना जरूरी है और आगे बढ़ना भी। वहीं कई बार Gaurav और रूपाली के अनबन की खबरें भी आई सेट से, हालांकि दोनों ने कभी इस पर खुलकर बात नहीं की। वैसे अब Gaurav का शो से चले जाना फैंस को सोचने पर मजबूर कर देता है कि अब anupama की कहानी में क्या नया मोड़ आएगा। क्या कहना है आपका इस खबर पर, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में और देखते रहिए TellyMasala।